आपका पहला सवाल है भारत में शर्वाधिक वार्षा की श्राज में होती है आपका ओप्सन है A. जमू कश्मीर, B. में घालई, C. तमिल लाडू, D. महाराश्ट्र आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्सन B. में घालई, नेक्ष्ट है छेत्रफल में भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है आपका ओप्सन है A. जमू कश्मीर, B. पश्शिम बंगाल, C. तमिल लाडू, D. राजश्थान आपका सही जवाब होगा ओप्सन D. राजश्थान नेक्ष्ट है देश की दुसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भासा कौन सी है आपका ओप्सन है A. हिंदी, B. कंणर, C. तेलगू, D. मराठी आपका सही जवाब होगा ओप्सन D. मराठी नेक्ष्ट है देश के पहले ग्रीह मंत्री कौन थे आपका ओप्सन है A. महत्मा गांधी, B. जवाहर लाल नहीरू, C. शर्दार बल्लभाई पटेल, D. चंद्रशेखर आजाद आपका सही जवाब होगा ओप्सन C. शर्दार बल्लभाई पटेल नेक्ष्ट है आधोनिक भारत की शिक्षा की देवी थी आपका ओप्सन है A. श्रस्वती, B. फातिमा फूले C. जोतीबा फूले D. सावीत्री बाई फूले आपका सही जवाब होगा ओप्सन D. सावीत्री बाई फूले नेक्ष्ट है हाई कोट की पहली महीला जल्च कौन थी आपका ओप्सन है A. रजिया सुल्तान B. नियाय मुर्थी अन्ना चांडी C. फातिमा बीबी D. नियाय मुर्थी मेरी जोशेप आपका सही जवाब होगा ओप्सन C. फातिमा बीबी नेक्ष्ट है बाल दिवस किसके जिनम दिन पर मनाया जाता है आपका ओप्सन है A. महत्मा गांधी B. जवाहर लाल नहिरू C. लाल बहादूर साष्ट्री D. चंदर सेखर आजाद आपका सही जवाब होगा ओप्सन B. जवाहर लाल नहिरू नेक्ष्ट है मुसलिम लिख की आष्ठापना कब होई थी आपका ओप्सन है सन 1906 इश्वी में B. सन 1911 इश्वी में C. सन 1923 इश्वी में D. सन 1901 इश्वी में आपका सही जवाब होगा ओप्सन A. सन 1906 इश्वी में नेक्ष्ट है डॉक्टर को हिंदी में क्या कहते हैं आपका ओप्सन है आपका सही चवाब होगा ओप्सन दी बैच चिकिस शक नेक्ष्ट है भारत का मुकुट किसे कहा जाता है आपका ओप्सन है आपका सही चवाब होगा ओप्सन ए जमुव कस्मीर नेक्ष्ट है भारत के किस राजिक का नाम हिंदी व अंग्रेजी में अलग-अलग है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगा ओप्सन बी पर्ष्ट बंगाल नेक्ष्ट है भारत के किस राजिक को मंदीरों का राजिक कहा जाता है आपका ओप्सन है अ जमुव कस्मीर बी पर्ष्ट बंगाल सी तमिल लाडू दी महाराष्ट आपका सही जवाब होगा ओप्सन सी तमिल लाडू नेक्ष्ट है भारत की आर्थिक राजधानी किसे कहा जाता है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगा ओप्सन दी मुंबई सहर को नेक्ष्ट है भारत में सबसे अधिक संपती वाला राज़े कौन है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगा ओप्सन दी महाराश्ट्र आपका सही जवाब होगा ओप्सन ए कछुआ नेक्ष्ट है किस जीव की संक्या संसार में शर्वाधीक है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगी ओप्सन दी मच्ष्ट है यदि भारत का राश्ट्रपती इस दिफा देना चाहे तो वा अपना इस दिफा किसे सौपेगा आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगी ओप्सन दी मच्ष्ट है दुन्या की सबसे बड़ी समुद्री सीमा वाला देश कौन सा है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगा ओप्सन सी कानाडा नेक्ष्ट है भारत पाक सीमा रेखा को क्या कहा जाता है आपका ओप्सन है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगा ओप्सन सी रेडे क्लिफ लाइन नेक्ष्ट है अन्दमान निकोबार द्वीप समू में कितने दीप मौजूद है आपका ओप्सन है आपका सही जवाब होगा ओप्सन सी रेडे क्लिफ लाइन सी पीतल दी सोडियम आपका सही जवाब होगा ओप्सन ए गरफाइड नेक्ष्ट है फ्लाइंग सी के नाम से किसे जाना जाता है आपका ओप्सन है ए मिलकासी बी बलवनसी शी सेखावत्सी दी पीर्शी आपका सही जवाब होगा ओप्सन ए मिलकासी नेक्ष्ट है सवीधान के प्रारूप समीती के चेर्मेन कौन थे आपका ओप्सन है ए भगच्छी बी डॉक्टर भीमराव अमेटकर सी ज्वाहर लाल नहिरू डी चंदर सेखर आजाद इनमें से आपका सही जवाब होगा ओप्सन बी डॉक्टर भीमराव अमेटकर नेक्ष्ट है किस जानवर की कभी मौत नहीं होती आपका ओप्सन है आपकी सही जवाब होगा ओप्सन बी जेली फीज दोस्तों ये सवाल आप लोगों के लिए है पर्थम किरकेट बिश्व कब जीतने वाला देश कौन सा है ये सवाल का जवाब आप सभी को कॉमेंट करके बताना है अगर आप UPSC, SSC, NDA, RRB जैसी परिक्षाओं की तयारी कर रहे हैं और सटिक और महत्पुर्ण समाने गान की आवाश रखता है तो हमारे चैनल वन मिलियन जीके को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहे हम निशित रुप से आपकी परिक्षाओं की तयारी में मदद करेंगे और आपके समाने ग्यान को मजबुत और सुरक्षित बनाएंगे धन्यवाद और जै हिंद